कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने यह सिद्ध कर दिया कि पार्टी किसी भी गलत चीज का समर्थन नहीं करती। कमलनाथ के बयान पर सियासी गलियारों में खूब चर्चा हो रही थी। कांग्रेस पार्टी से सवाल किए जा रहे थे कि वो इस बयान पर खामोश क्यों है, लेकिन इन सारे सवालों का जवाब राहुल गांधी ने सिर्फ एक वाक्य में दे दिया। तो क्या कहा राहुल गांधी ने, देखिए इस रिपोर्ट में।
कमलनाथ के आइटम वाले बयान पर बीजेपी लगातार कांग्रेस को घेर रही थी, बार बार सवाल कर रही थी कि कांग्रेस इस मामले पर चुप क्यों है। लेकिन कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने इन सवालों पर पूर्ण विराम लगा दिया है। राहुल गांधी ने यह स्पष्ट कर दिया है कि गलती चाहे कोई भी करे, पार्टी हमेशा ही सही का साथ देती है। यदि पार्टी का कोई व्यक्ति गलती करता है तो पार्टी कभी उसका समर्थन नहीं करेगी। बीजेपी बार बार सवाल कर रही थी कि कांग्रेस इस मामले पर खामोश क्यों है, आखिर क्यों कांग्रेस कमलनाथ के खिलाफ कार्रवाई नहीं कर रही। लेकिन अपने नैतिक मूल्यों का परिचय देते हुए राहुल गांधी ने कमलनाथ के बयान को दुर्भाग्यपूर्ण करार कर दिया है और कहा है कि इस तरह की भाषा उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं। इस मुद्दे पर Madhya Pradesh की सियासत लगातार गर्माती जा रही थी। शिवराज को भी अपनी पारी खेलने का बैठे बिठाए मुद्दा मिल गया और इस मामले को तूल देने के लिए शिवराज ने दो घंटे का मौन व्रत भी रखा, जिसके बाद उन्होंने कांग्रेस अध्यक्ष Sonia Gandhi को इस मसले पर चिट्ठी लिखी और कमलनाथ के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की। लेकिन अब शिवराज का ये दांव फेल हो चुका है, क्योंकि खुद पार्टी के पूर्व अध्यक्ष ने इस बयान को गलत करार दिया है। हालाँकि राहुल गांधी के इस बयान के आने के बाद कमलनाथ ने फिर से अपना बयान जारी किया है। उन्होंने कहा है कि मेरा लक्ष्य किसी को अपमानित करने का नहीं था, लेकिन अगर कोई अपमानित महसूस करता है तो मुझे उसके लिए खेद है, लेकिन मैं अब भी अपने बयान के लिए माफी नहीं मांगूँगा। db live ki report.
हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें db live, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए db live, क्योंकि यहाँ हैं खबरें लगातार।